तो हेलो दोस्तों, आज का जो Video है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, अक्सर हमसे पूछा जाता है कि आधार कार्ड में अगर मेरा आधार नंबर मुझे नहीं पता है तो हम अपने आधार कार्ड को कैसे download कर सकते हैं। दोस्तों, आप सबको पता होगा कि आधार कार्ड download करने के लिए आधार जो नंबर है वो ज़रूरी रहता है। और दोस्तों, दूसरा केस ये है कि आधार कार्ड को download करने के लिए ना ही है मेरे पास मोबाइल नंबर है, ना ही मेरा आधार नंबर है, ना ही इनरोलमेंट नंबर है। इस दोनों में से कोई भी चीज़ नहीं है, तो कैसे हम अपने आधार कार्ड को download कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों चीज़ मैं आप लोगों को करके दिखाऊंगा। अगर अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है और आपको आधार नंबर नहीं पता है तो इस केस में अपने नाम से आधार कार्ड को कैसे download कर सकते हैं, अपने नाम से आधार कार्ड को सर्च करके download कैसे कर सकते हैं, ये सारी जानकारी आप लोगों को इस Video में मिल जाएगी। तो इस Video को Like कर दीजिए और Video को शुरू से लेके अंत तक वॉच कीजिए। तो चलिए हम चलते अपने डिस्प्ले पर और वहाँ से आप लोगों को लाइव करके दिखाते हैं। तो गाइस, आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। क्या सर्च करना है, कोई भी अदर साइट नहीं सर्च करना है, आपको U I D A I search करना है, जो कि आधार कार्ड का ऑफिशियल साइट है। तो यहाँ से जो भी काम होगा बिल्कुल रियल होगा। तो इस पर हमको क्लिक कर देना है सबसे फर्स्ट वाले पे। उसके बाद हमको माई आधार वाले सेक्शन में आ जाना है। तो यहाँ पे आइएगा, उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा तो नीचे आइएगा री retrieve for forgotten U I D A I. तो यहाँ पे अगर भूल भूल जाते हैं अपना आधार नंबर तो ये ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ता है। अगर आपके पास आधार नंबर सेलेक्ट कर, आधार नंबर आपको पता करना है तो आधार वाले पर क्लिक करेंगे और इनरोलमेंट नंबर पता करना है तो उस वाले पे क्लिक करेंगे। तो अभी हमको आधार नंबर अपना निकालना है तो आधार नंबर पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस पे हम सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद अपना नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपको अपना आधार नंबर निकालना है तो आधार नंबर नहीं पता है तो, तो यहाँ पे अपना नाम डाल देंगे। उसके बाद enter mobile number, mobile number डालेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, कैप्चा को फिल कर देंगे। अगर आपके पास मोबाइल नंबर नहीं है तो आप अपना ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हैं, देख सकते हैं उधर बगल में दिया गया है। तो यहाँ पे अब इस कैप्चा को हमको क्या करना है, फिल करके उसके बाद सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे। तो ओ टी पी क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओ टी पी सेंड कर दिया जाएगा। तो उस ओ टी पी को क्या करेंगे, हम यहाँ पे फिल कर देंगे। फिल करने के बाद यहाँ से हम सबमिट वाले पे क्लिक कर देंगे। सबमिट वाले पे क्लिक करने के बाद आपके क्या होगा, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर क्या होगा, आपका जो आधार नंबर होगा वो भी सेंड कर दिया जाएगा। तो देखिएगा your Aadhaar number is, इस नंबर पे सेंड कर दिया गया है, is send to your registered mobile number. तो आपका जो आधार नंबर है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया गया है। तो यहाँ पे बिल्कुल साफ तरीके से बताया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप अपना आधार नंबर या फिर इनरोलमेंट आईडी भी यहाँ से निकाल सकते हैं अगर भूल जाते हैं। तो दोस्तों तो दोस्तों अब बात कर लें कि download कैसे करेंगे। तो माई आधार जो है यहीं पे आ जाएंगे। यहीं पे आने के बाद हम क्या करेंगे, जो माई आधार का जो दूसरा साइट है इस पर हम क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद welcome to my Aadhaar का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपको देख जाएगा download आधार। तो इस पर हमको क्या करना पड़ेगा, क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपके आधार नंबर, जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आपका जो आधार नंबर है वो सेंड कर दिया गया। उस आधार नंबर को यहाँ पे सेंड, लिखना है, उसके बाद कैप्चा फिल करना है, उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो आधार नंबर लिखने के बाद कैप्चा फिल करने के बाद हम सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे और ओटीपी पे सेलेक्ट कर सेंड करने के बाद आपके जो ओटीपी आएगा उसको फिल कर लेंगे। उसके बाद हम जो अपना आधार कार्ड है वो download कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग जिनको पता होगा आधार कार्ड कैसे download किया जाता है, अगर नहीं पता है तो बता दीजिएगा कमेंट में, मैं उस पर Video लेके आऊँगा। दोस्तों अब दूसरा तरीका ये है कि अगर आपके आधार कार्ड में न मोबाइल नंबर जुड़ा है, नहीं आपको अपना आधार नंबर पता है और नहीं इनरोलमेंट आईडी पता है, तो क्या करेंगे, हम फिर से माई आधार वाले सेक्शन में आएंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पे आपको टोल फ्री नंबर मिल जाएगा उन्नीस सौ सैंतालीस। तो आप क्या करेंगे, इस पर कॉल लगा के आप कस्टमर एग्जीक्यूटिव से बात करके, जैसे सिम में कोई भी दिक्कत होती है तो आप कस्टमर केयर से बात करते हो, वैसे ही यहाँ से बात कर सकते हैं और आप अपनी समस्या को बता सकते हैं कि मेरे जो है आधार कार्ड खो गया है, नहीं मुझे अपना आधार नंबर पता है, नहीं मेरा जो कोई भी मोबाइल नंबर ऐड है आधार कार्ड में। तो ऐसे में आप की मदद कर सकते हैं। जो कस्टमर केयर होते हैं वो आपसे अपना उनका अपना नाम पूछेगा, उसके बाद आपका गांव का नाम या फिर फादर्स नाम जो भी हो सारा डिटेल्स आपसे पूछ लेगा। उसके बाद आपको एक आईडी दे देगा, इनरोलमेंट आईडी मिल जाएगा आपको। उस आईडी को लेके आपको नियरेस्ट आपको जाना होगा आधार सेंटर पर, वहाँ पे जाके आप अपना आधार कार्ड download करवा सकते हैं और उसमें नंबर भी जुड़वा सकते हैं दोस्तों। तो नंबर जुड़वा लीजिएगा क्योंकि भविष्य में कभी भी ज़रूरत पड़ सकता है, बहुत कामों में आधार नंबर ज़रूरत पड़ता है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो एक Like कीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम Subscribe कीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय।